मही वाली मिर्ची के आज मैं आप लोग सबसे आसान रेसिपी शेयर करना चाहती है तो चले रेसिपी स्टाट करें तो यहां मैंने धोग के अच्छे से हरी मिर्च को सुखा लिया है फिर बीच में से चीरा लगाएंगे नाइफ की एल्प से अम मैं यहां पे दो टेबल लिए पड़ा के बढ़ दो दिन के लिए हमारी मिर्ची को रख देंगे और सुखाएंगे दो दिन बाद बाद शालये हैं इसके बाद अच्छी से कड़क सुख जाएंगी तेल में इसके घल के खा सकते हैं